Hello friends, welcome back to our YouTube channel. अभी हम लोग यहाँ पे L N T Larsen and Toubro limited की एनालिसिस करेंगे और हम लोग देखेंगे आने वाले नेक्स्ट वीक में प्लस मंडे को मार्केट ओपन होगा तो किस तरीके से अपना प्राइस एक्शन पैटर्न दिखाएगा और इसके इंपॉर्टेंट लेवल्स कैसे रहने वाले हैं। तो यहाँ पे आज के दिन मतलब कल के दिन जब मार्केट क्लोज हुआ है तो बहुत तेज़ी से हम लोगों को इसमें गिरावट देखने को मिली है। ये लगभग लगभग देखेंगे थर्टी एट हंड्रेड से लेके थर्टी फोर हंड्रेड सिक्सटी एटी तक का लेवल बहुत तेज़ी से हम लोगों को इसने दे दिया है। तो यहाँ पे दो चीज़ें हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा विजिबल होगा। जहाँ से ये बाइंग हैपनिंग स्टार्ट हुई थी, वंस अगेन उसी बाइंग हैपनिंग पे ये फिर से उसी पॉइंट पे आ गया है और उस पॉइंट पे जब इसने टच किया है उसके बाद यहाँ पे फिर से एक बाउंस बैक हम लोग को देखने को मिला है। मैंने आपको ये एक चीज़ बता के रखा था कि जहाँ से बाइंग हैपनिंग हुई है, ठीक है, इस लेवल के आसपास से फिर से बाइंग हैपनिंग हो सकती है। अब ये हैपनिंग कितनी ऊपर जाएगी, कितना ऊपर सस्टेन करेगा, ये हमको नहीं पता है, लेकिन इस लेवल से बाइंग हैपनिंग होगी, ये यहाँ पे हाई प्रोबेबिलिटी वाला केस होता है टेक्निकली, राइट। तो यहाँ पे वैसा ही सिनेरियो कुछ अभी क्रिएट हो रहा है। एक बार हम लोग यहाँ पे वीकली टाइम फ्रेम देख लेते हैं और फिर हम लोग यहाँ पे डेली पे आएंगे। तो वीकली टाइम फ्रेम पे जो हमारे पास ट्रेंड लाइन था वो ब्रेक हो चुका है, प्लस यहाँ पे जो दो वीक यहाँ पे ये वेट किया था, देख रहे हैं यहाँ पे ये दो वीक यहाँ पे इसने वेट किया और लास्ट में यहाँ पे ब्रेकडाउन होने के बाद एक अच्छा मोमेंटम, वन ईयर मोमेंटम हम लोग को वन साइड मोमेंटम देखने को मिला है। अभी इस कैंडल का लो और इस कैंडल का लो एकदम पास में है, मतलब ये एक ऐसे लेवल पे है जहाँ से एक बार ऑलरेडी ये यहाँ पे मोमेंटम दे चुका है। तो यहाँ पे पहला सिनेरियो तो ये हो सकता है कि यहाँ पे इसको और ब्रेक करके कंटिन्यू करे और नीचे की ओर अगर देखेंगे तो थर्टी फोर हंड्रेड एक ब्रेकआउट लेवल है जहाँ से ये हॉल्ट करने के बाद तीन वीक रुकने के बाद यहाँ से ब्रेकआउट देके एक अच्छा मोमेंटम किया था, ठीक है। फर्स्ट केस। सेकंड केस हो सकता है यहाँ पे इस वीक में हो सकता है थोड़ा सा ऊपर जाके यहाँ पे कुछ प्राइस एक्शन पैटर्न बनाने की कोशिश करे और इसे ये ब्रेक करे, बाद में या फिर ऊपर की ओर लेके जाए। तो दो यहाँ पे सिनारियो पॉसिबल है। अब टेक्निकली यहाँ पे क्या होना चाहिए, टेक्निकली ये एक सपोर्ट के आसपास आया है तो इस वीक में यहाँ पे ये ट्राई करना चाहिए ऊपर की ओर जाने की, और एट लास्ट हो सकता है पहले दो तीन दिन ट्राई करें और फेल हो तो फिर से आके इसके आसपास क्लोजिंग मिले या फिर इसको ये ब्रेक करके इन लेवल्स के आसपास क्लोजिंग दे। आ, ऐसा सिनारियो क्रिएट होना चाहिए, ठीक है। लेकिन अगर ऐसा कोई सिनारियो होता है या फिर कोई न्यूज़ ब्रेक होती है तो वैसे सिनारियो में टेक्निकल्स बहुत अच्छे से फॉलो नहीं होता है। एंड अगर गैप डाउन ओपनिंग होती है और ये इस कैंडल के लो को ब्रेक करता है तो थर्टी फोर हंड्रेड का लेवल एक काफ़ी क्रिटिकल लेवल ऐसे सिनारियो में हो सकता है। तो अगर हम लोग सिर्फ टेक्निकल्स फॉलो करें तो यहाँ पे कुछ दिनों के लिए यहाँ पे ये हॉल्ट करने वाला है और हॉल्ट करके फिर हम लोग इसका डायरेक्शन यहाँ पे देखेंगे आने वाले समय में, मतलब दो तीन दिनों के बाद। और अगर यहाँ पे कुछ और न्यूज़ प्ले कर रहा है और यहाँ पे एक अच्छा खासा यहाँ पे आ, नीचे की ओर ब्रेक क्या बोलते हैं, क्या गैप डाउन ओपनिंग हो रही है, ठीक है, तो गैप डाउन ओपनिंग ऐसे सिनारियो में ये थर्टी फोर हंड्रेड के लेवल को रिटेस्ट कर सकता है, उसकी बहुत ज़्यादा यहाँ हाई प्रोबेबिलिटी वाली केस हो जाएगी। जिस अगर ये इस वीक के कैंडल को यहाँ लो के ब्रेक करता है तो थर्टी फोर हंड्रेड वाला जो लेवल है हो सकता है उसको ब्रेक करके क्लोजिंग हम लोग को ऊपर की ओर दे दे, लास्ट में हम लोग को क्लोजिंग ऊपर की ओर मिल जाए और ऐसा कुछ कैंडल यहाँ पे बनने की प्रोबेबिलिटी बन सकती है।
अब यहाँ पे हम लोग फिर से डेली टाइम फ्रेम पे चलते हैं एंड डेली टाइम फ्रेम पे अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो लास्ट टाइम का जो लो था, ठीक है, ये लगभग लगभग थर्टी फोर हंड्रेड एटी के ऊपर था, उसको उसने ब्रेक किया और ब्रेक करके फिर से एक अच्छा कैंडल यहाँ पे बनाया है। अब अच्छा कैंडल इसलिए यहाँ पे क्योंकि पिछले कुछ दिनों से यहाँ पे क्या हो रही थी, लगातार सेलिंग हो रही थी और हम लोगों को यहाँ पे मतलब यहाँ पे कोई भी हॉल्ट सिचुएशन देखने को नहीं मिल रहा था। इस कैंडल पे बाइंग हुई थी लेकिन क्लोजिंग लास्ट में नीचे की ओर हो गई थी, इसीलिए आपको इस कैंडल पे यहाँ पे सेलिंग का प्रेशर देखने को मिला है। उसके बाद कहीं ना कहीं एक बार बायर्स बायर्स फ्रेश बायर्स आए हैं या फिर जिन लोगों ने सेल किया था उन्होंने यहाँ पे कुछ प्रॉफिट बुकिंग किया है, इसीलिए यहाँ पे ऊपर की ओर ये गया है। अभी जहाँ नीचे की जो लेवल की बात है, अगर आप देखेंगे तो थर्टी फोर हंड्रेड का ये वाला लेवल है जहाँ पे ये इतना पैटर्न बनाने के बाद ये ब्रेकआउट दिया था और यहाँ प्राइस एक्शन पैटर्न बना के ऊपर की ओर कंटिन्यू किया था। तो अब ये पाँच छः दिन से लगातार नीचे की ओर गिर रहा है तो ऐसा नहीं होगा कि इसको सीधे ये ब्रेक कर दे, ठीक है। ऐसा सिनारियो बहुत कम सिनारियो होता है, पैनिक सिनारियो ही में सिर्फ ऐसा create price action pattern create होता है। लेकिन अभी जिस तरीके से लास्ट डे हम लोग को क्लोजिंग मिला है, अगर इसके आसपास कहीं भी ओपनिंग होती है तो ये वाला जो जोन है, ठीक है, थर्टी फोर हंड्रेड एटी के आसपास वाला है कि बहुत ही अच्छे सपोर्ट की तरह काम करेगा। और ये अभी बहुत ज़्यादा ऑलरेडी सेल हो चुका है, एक पॉइंट सेकेंड पॉइंट एक अच्छे सपोर्ट के पास है। तो इन सारे पॉइंट को अगर टेक्निकली कंसीडर करेंगे तो इसके ऊपर ही कहीं ना कहीं हम लोगों को क्लोजिंग देना चाहिए, या फिर इसके अंदर मान लेते हैं ये हमारे पास दो लेवल है, थर्टी फाइव हंड्रेड सिक्सटी के आसपास का एंड थर्टी फाइव हंड्रेड ट्वेंटी के आसपास का, ठीक है, thirty five hundred a thirty five hundred का मान लेते हैं। तो इसके बीच में कहीं ना कहीं हम लोग को क्लोजिंग मिलना चाहिए, इसके बीच में कोई ना कोई प्राइस एक्शन पैटर्न हम लोग को देखने को मिलना चाहिए। तो ऐसा सिनेरियो यहाँ पे क्रिएट हो सकता है। सेकंड सिनेरियो में बात कर रहे थे, अगर यहाँ पे गैप डाउन ओपनिंग होती है थर्टी फोर हंड्रेड एटी के आसपास, ठीक है, तो ये ऐसा पॉइंट होगा जहाँ से एक बार बायर्स फिर से कोशिश करेंगे इसको और नीचे की ओर ना सेल करें, ठीक है। और अगर ये यहाँ पे बायर्स कोशिश करते हैं और उसके बाद यहाँ पे बायर्स डिफीट होते हैं और ये लेवल ब्रेक होता है, तो ऐसे सिनारियो में थोड़ा तेज सेलिंग देखने को मिल सकता है एंड थर्टी फोर हंड्रेड फोर्टी वाला लेवल हम लोगों को देखने को मिल सकता है। अदरवाइज अगर इसके बीच में ही कहीं पे और यहाँ पे ये प्राइस एक्शन पैटर्न बंद करता है, प्राइस प्राइस एक्शन पैटर्न बनाता है, तो इसके बीच में ही कहीं ना कहीं क्लोजिंग मिलने की हायर प्रोबेबिलिटी रहेगी। फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम पे देखेंगे तो फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम पे यहाँ पे फर्स्ट डे इस तरीके फर्स्ट फिफ्टीन मिनट कैंडल बनने के बाद यहाँ पे इसके अंदर सस्टेन किया और क्लोजिंग जाके ऊपर की ओर दिया है। ये लेवल के पास गैप था तो यहाँ पे गैप फिल करने के बाद यहाँ पे एज अ रेजिस्टेंस आया किया और इसके आसपास हम लोग को क्लोजिंग मिली है। तो ऊपर के जो इंपॉर्टेंट लेवल्स अभी हमारे लिए हैं वो लगभग लगभग thirty five hundred seventy five के हैं। ये जब लेवल्स ये ब्रेक करेगा तब जाके हम ये राउंड लेवल थर्टी सिक्स हंड्रेड और थर्टी सिक्स हंड्रेड टेन का लेवल एक्सपेक्ट कर सकते हैं। एंड इसके पहले हो सकता है इसके अंदर ये टाइम स्पेंड करें और ऊपर का लेवल हम लोग को जल्दी ना दिखाए। और नीचे अगर ये थर्टी फोर हंड्रेड सेवेंटी फाइव या थर्टी फोर हंड्रेड सेवेंटी टू का ब्रेकडाउन करता है तो हम लोग यहाँ पे थोड़ा सा चार्ट जूम आउट करना पड़ेगा और पीछे का यहाँ पे देखना पड़ेगा, ठीक है। अगर ये यहाँ पे ये लेवल्स ऑलरेडी ये ब्रेक कर चुका है तो अब हम लोग को ये बाइंग इसके पीछे हिस्ट्री में आना पड़ेगा और यहाँ पे देखना पड़ेगा कहाँ से बाइंग हैपनिंग हुई थी और ये कौन से लेवल है। तो thirty five hundred fifty thirty four hundred fifty का ऐसा लेवल है जहाँ से थर्टी फोर हंड्रेड फिफ्टी से लेकर थर्टी फोर हंड्रेड फोर्टी, ये टेन रुपीज़ का एक ऐसा जोन होगा जहाँ से ये फिर से बाउंस बैक दे सकता है। जैसा कि यहाँ पे गिरा, यहाँ से बाउंस बैक मिला, फिर से ये तेज़ी से गिर रहा है, तो ये अगेन यहाँ पे एक आ, मतलब बहुत ही शॉर्ट टाइम में बहुत ज़्यादा सेलिंग हो जाएगा। इसलिए ये वाले बहुत ही थर्टी फोर हंड्रेड फिफ्टी और थर्टी फोर हंड्रेड फोर्टी वाला लेवल एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल यहाँ पे रोल प्ले करेगा। इन तीनों पॉइंट को कनेक्ट करेंगे और यहाँ पे हो सकता है कि ये थर्टी सिक्स हंड्रेड एक बार रिटेस्ट करे, थर्टी फाइव हंड्रेड सिक्सटी रिटेस्ट करे एंड उसके बाद प्राइस एक्शन पैटर्न बनाए, यहाँ पे थोड़ा सा एक चैनल पैटर्न क्रिएट करने की कोशिश करें। उसके बाद जिस ओर भी ये ब्रेक करेगा उस ओर हम लोग वैसे सिनेरियो के हिसाब से अकॉर्डिंगली अपना प्लान करेंगे। वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, पसंद आई होगी तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं आप। Thank you for watching this video.